नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कंस्ट्रक्शन साइट के लिए ये सबसे बड़ा बड़ा जहर है। अब बोलो सर ये क्या है? आप जो यहाँ पे देख रहे हैं इसको जब मिस्त्री लोग जो है पूरी तरीके से ढक दिया गया। अगर आप इसको इस्तेमाल कर लिए तो पक्का से पक्का जो है आपका दीवार में क्रैक आएगा, बिल्डिंग कमज़ोर होगा। बोलेंगे सर आखिर ये है क्या? इस पेटी को हम खोलेंगे और देखेंगे ये है क्या। तो देखिए होता यूँ है कि जब भी कभी आप लोगों ने देखा होगा कि काम चलता है तो मिस्त्री लोग कुछ आवश्यकता से ज़्यादा, चाहे वो कंक्रीट हो, चाहे जो है कंक्रीट के लिए मसाला तैयार करना, चाहे जो है प्लास्टर, चाहे ईंट चिनाई के लिए जो है mortar तैयार कर लेना, लेकिन शाम होते होते तक जो है ख़त्म नहीं हो पाता है। तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि भाई इसको जो है छोड़ देता है। हम बताएंगे कि अगर ऐसा होता है तो क्या दिक्कतें होगी, ज़रा समझिएगा ये है क्या। ये जहर मैंने इसलिए क्यों बोला, ये क्या हुआ है, जो मो, mortar जो तैयार हुआ था ईंट चिनाई के लिए वो बच गया। बच जाने के बाद मिस्त्री इसको जो ऊपर से बालू डाल करके छोड़ दिया। अब दूसरा सुबह आएगा ये, जैसे आज सुबह आया, फिर इसको लेगा, इसमें खाली हल्का सा पानी मिला देगा। पानी मिलाने के बाद इसको जो है फिर ईंट चिनाई चाहे प्लास्टर में इस्तेमाल कर लेगा। अब बोलेंगे क्या सर इसमें खाली पानी मिला देने से अगर इस्तेमाल करेंगे तो क्या मजबूती आएगा? भाई ये तो आप जो है ख़त्म हो गया। ये मतलब ये हो गया कि जहाँ जहाँ इस्तेमाल करेंगे, पहला तो ये जो है आपका कभी भी जो है आ, काम ही नहीं करेगा एज ए एडहेसिव के तरह। मतलब कि ज़्यादातर हम लोग क्या होता है ये ईंट चिनाई के लिए इस दो ईंटा को हम लोग एडहेसिव का काम करता है, ये ये जुड़ेगा ही नहीं, ये अलग कॉन्टेक्ट रहेगा, ये अलग कॉन्टेक्ट रहेगा। फिर थोड़ा सा लोड आगे पीछे होगा कि यहाँ पे क्रैक दिखेगा। और साथ ही जो है प्लास्टर में भी नहीं जुड़ेगा, बस चिपक के रह जाएगा, लेकिन कभी भी वो जो है गिर जाएगा। वो ऐसा क्यों? देखिए क्या होता है, हम ज़रा समझाता हूँ कि ज़रा समझिएगा तो क्लियर हो जाएगा कि अगर हम सीमेंट <coughs> सीमेंट की बात कर लेते हैं तो सीमेंट क्या होता है कि जैसे ही उसको हम पानी के साथ मिक्स करते हैं, ज़रा समझिए, सीमेंट को जैसे ही हम पानी के साथ मिक्स करते हैं तो उसका रिएक्शन शुरू हो जाता है, और रिएक्शन शुरू होता है और उसका हाइड्रेशन प्रोसेस भी शुरू हो जाता है। ये क्या होता है कि एज पर I S code के हिसाब से इनिशियल सेटिंग टाइम, मतलब जैसे ही हम लोग जो है सीमेंट को पानी में मिलाएंगे, चाहे वो mortar के लिए मतलब मसाला तैयार करने के लिए, जैसे कि ब्रिक वर्क, चाहे प्लास्टर के लिए, चाहे कंक्रीट के लिए, समझिएगा ज़रा सा, तो आ, करेंगे तो उससे क्या होगा कि रिएक्शन शुरू हुआ और ये जो है सेटिंग होना शुरू हो जाएगा। मतलब क्या कि जैसे अगर हम जो है इस सीमेंट को जब मिलाएंगे वो कुछ इस तरीके से पूरा लूज रहेगा, ड्राई रहेगा, तो वो सेटिंग होना शुरू हो जाएगा, कुछ इस तरीके से हार्ड हो जाएगा आपका mortar, क्योंकि इसमें सीमेंट मिक्स हुआ है। कितना समय लगेगा? आधा घंटा बाद से शुरू होना शुरू हो जाएगा। और फाइनल सेटिंग टाइम जो है दस घंटा, दस घंटा के बाद ये पूरी तरीके से जो है जम जाएगा, इसको आप जो है तोड़ भी नहीं सकते हैं। तो अब ज़रा समझिएगा, ये कल जो है पाँच मतलब चार बजे के आसपास इसको मिलाया होगा और अभी जो है आ, सुबह अभी नौ बजे सब लेबर लोग आएगा, तो दस घंटा ज़्यादा हो गया, ये सेट हो गया। अब यहाँ पे जब देखेगा भाई कोई नहीं देख रहा, अगर कोई बॉस लोग देख लिया चाहे मालिक लोग इंजीनियर देख लिया तो इसको फेंकवा देगा। सुबह सुबह आएगा और इसको मैं क्या करेगा, इसमें क्या करेगा, बस पानी मिलाएगा, पानी मिला के अपना काम करके ख़त्म कर देगा, क्योंकि डांट सुनना ना पड़ेगा। इससे क्या हो गया कि आपका बिल्डिंग कमज़ोर हो गया। तो जनरली हम क्या करते हैं, मेरा जो इंस्ट्रक्शन होता है कि भाई अगर इस तरह का कोई कर दिया है तो पहला इसका जो है जो सीमेंट का स्ट्रेंथ था आने का वो ख़त्म हो गया, अब ये एडहेसिव की तरह काम नहीं करेगा। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, हम आपको ज़रा दिखा देते हैं तो आप क्लियर हो जाइएगा। कभी भी जो ऐसा बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिएगा। इससे क्या है कि आपका बिल्डिंग, मैंने क्या बोला, चाहे ये तो मैंने आपको mortar का एग्जांपल दिया, इसी तरीके से अगर हम कंक्रीट की बात करते हैं, कंक्रीट भी अगर इस तरह से बच जाता है, बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है, कोई लालच नहीं, ठीक है भाई हुआ हुआ, हमें बिल्डिंग को कमज़ोर नहीं बनाना है। हम आपको दिखाते हैं, ज़रा से देखिएगा। तो अगर मान लिया इस तरह से बच जाता है, इवन यहाँ पे भी जिस समय प्लास्टर कर रहे हैं उस समय कुछ इस तरह का अगर बच जा रहा है, उसको इस्तेमाल नहीं कर पाए, उसको तुरंत ही जो है आप समेटिए शाम तक में और उसको कुछ इस तरीके से आप फेंक दीजिए। ठीक है, बर्बाद हुआ हुआ, लेकिन मेरा बिल्डिंग जो है बचा रहेगा। इसको जो है हम पोलाइटली जो है इसको हम फेंकवा देते हैं। देखिए, तो ये थोड़ा सा तो दुख होता है, तकलीफ होता है कि यार कि इतना सारा मसाला फेंक दिया। भाई ये कभी काम ही नहीं आएगा प्लास्टर में, ये प्लास्टर में क्रैक दिलाएगा, ये जो है प्लास्टर में जो है मतलब मेरा बिल्डिंग को कमज़ोर कर देगा। चाहे अगर कंक्रीट भी हो तो कंक्रीट भी दूसरा दिन इस्तेमाल नहीं करना है, सेम डे में ही जो है। तो ये सब चीज़ है जो कि आपको ध्यान में लेकर चलना है। अगर इन सब चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आपका जो है बिल्डिंग में कोई भी तरह का दिक्कतें नहीं आती है। यहाँ भी देखिए प्लास्टर करने के दौरान जो है इतना सारा जो है मसाला गिरा हुआ है, इसको उठाया नहीं। अगर आपका सुपरविज़न ठीक तरीके से नहीं है तो मिस्त्री ऐसे ही बदमाशी करेगा, वो छोड़ छाड़ के भाग जाएगा, प्रॉपर तरीके से जो है काम भी नहीं करेगा।
इसलिए प्रॉपर सुपरविजन में काम करवाइए। और हाँ, याद रहे कि ये भी है कि प्लास्टर चाहे ईंट चिनाई के बाद जो है चौबीस घंटा के बाद उसको कम से कम सेवन डेज़ के लिए तराई करना है, पानी देते रहना है। पानी देते इसलिए रहना है क्योंकि जब सीमेंट पानी के साथ मिक्स होता है तो हाइड्रेशन प्रोसेस शुरू होता है। उस हाइड्रेशन प्रोसेस को कंटिन्यू रखने के लिए, अब हाइड्रेशन प्रोसेस में क्या होता है कि हीट जनरेट होता है, हीट को रिड्यूस करने के लिए हम लोग इसके ऊपर पानी देते हैं, जिससे क्या है कि रिड्यूस होते रहे और मेरा प्लास्टर चाहे ईंट चुनाई ईंट चिनाई में चाहे कंक्रीट में मजबूती आते रहे। ये ध्यान में लेकर चलेगा। और सेवन डेज में जो है सत्तर परसेंट से ज़्यादा स्ट्रेंथ आ जाता है। उसके बाद आराम से जब आप देते जाइए पानी। तो ये सब चीज़ है, आपको ध्यान में लेकर चलना है। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये आपको जानकारी अच्छा लगा होगा। और अगर आपका भी मिस्त्री कुछ इस तरीके से कर रहा है तो भाई कोई लोभ लालच नहीं, उसको फेंकिए फिर जो है, और उसी थोड़ा सा जो है प्रॉपर तरीके से कम कम क्वांटिटी में बनवाइए, ठीक है। अगर लग रहा है कि नहीं ख़त्म हो पाएगा, आधा बोरा का जो है mortar बनाइए, आधा बोरा का कंक्रीट बनाइए, उस हिसाब से चलिए। ऐसा ना हो कि एक ही बार बना देते हैं, उससे क्या है कि आपका बहुत सारा लॉस हो सकता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई टॉपिक के साथ। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद है जरूर उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद यहाँ तक बने रहने के लिए।